सब्सक्राइब करते हैं अब आपको सब्सक्राइब करते हैं अब आपको स्मार्टफून में आपको स्नेपडरगन 765G वाले जो प्रोजेसर है वो देखने को मिलेगा और सब्सक्राइब करते हैं अब आपको स्नेपडरगन 765G वाले प्रोजेसर है वह देखने को मिलेगा जो कि पूरा कंफर्म हो चुका है और आपको स्मार्टफून के तरफ और रेड्मी के थर्टी सीरिस के अंदर में एक और नया स्मार्टफून बहुत जाद आपको देखने को मिलेगा और बहुत जाद लॉंच होने वाला है उसमें आपको 64 मेड़ा पिक्सल का क्वाड कमरा सेटब देखने को मिलेगा साथी में पॉप अप कमरा का सपोर्ट होगा और साथी में मीडिया टेक डामेंशिटी सीरिस के अंदर में कोई एक प्रोजेसर देखने को मिल सकता है और मुझ गलक्सी एंफटी का सकसेसर है अब समस्म गलक्सी एंफटीवन स्मार्टफून की बैटरी यह वो साथी में इसके बैटरी की लाइब इमेज भी आज़ चुकि जो कि मैं आपको श्याजार आट्सों में आपको 6800 देखने को मिलेगी जो कि जब कमपनी इस स्मार्टफून को आपको गूगल की तरफ और आप गूगल मेसेंजिंग एप के लिए एक नया डूलाट किया गया है और यह अपडेट उन्हीं स्मार्टफून के लिए रूलाट किया गया जिनके स्मार्टफून में एंडूट 11 चल रहा है और इस नया अपडेट के कारण अब आपको प्रेंड उनको जब मेसेज करता है तो आपको अपने होम स्क्रीन पर एक छोटा सा पॉप अप देखने को मिलता है जो कि मैं आपको डिश्लेपर शो कर रहा हूं तो सेम ऐसा ही आपको गूगल मेसेंजिंग एप में देखने को मिलेगा जिसको बबल नोटिफिकेशन बोलत बट अब इस नए अपडेट के बाद इंस्टेक्राम इस्टोरी टैप कुछ आपको ऐसा देखने को मिलेगा जो कि देखने में कफे ट्रेक्टिब लग रहा है और साथी में थोड़ा अलग डिजाइन लग रहा है तो बाकि यह जो नया अपडेट है इसको पाने के लिए आ अब तक आ चुका है तो इसलिए अगर आपके फोन में इस्टाग्राम एप में यह निया अपडेट इस्टोरी टेवाला जी यह निया रीडिजाइन वाला जो अपडेट है वह आज चुका है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर से बता सकते हो आगा जियो की तरफ और स्मार्फोन के लिए जून 2020 का सीकुरूटी पैच अपडेट रूल आट कर दिया गया है बहुत सारे बक्स को फिक्स किया गया साथी में आप्टुमाईशन भी इंप्रूब किया गया और बहुत सारे नेने फीचर भी एड़ किया गया है तो अगर आप रियलमी सीथरी स्मा स्मार्फोन में आपको हाई-end लेंस देखने को मिलेगा और बुरी खबर यह है कि आइफ़वन 12 की मास्ट प्रूडक्शन आप पोस्पूंट कर दी गई है तो आपको आइफ़वन 12 स्मार्ट फोन की जो लॉंच है वह आपको और थोड़ी लेट देखने को मिल सकती है आग समार्फोन लॉँच करता है यहां तक कि आप लोगों के कई लोगों के घर में इधार में तो दोस्तों अब ऑपना ज्जो नेव में उसको चेंज करके सोणी ग्रूप रखने वाला है यह जो नेम चेंज हुआ है यह आपको कैसा लगा आपको कमेट शेक्षन में बता सकते और पर तो पब जी की तरफ और पब जी की तरफ से दोस्तों एक बहुत इंट्रेस्टीन निउस निकल कर आ रही है और यह नेक्स्ट लेवल की ही निउस है मतब 17 साल का एक लड़का है और पंजाब में रहता है और उसने अपने पब जी प्रूफाल को अपडेट करने के लिए 16,00,00,00 रुपे लगा दिया और यह जो 16,00,00,00 रुपे है यह उसके ममी पापा ने बहुत ही मेनत करके जमा किये थे और जब उनके पापा को पता चला कि उनका जो यह बेटा है वो बैंक से निकाल कर पब जी प्रूफाल को अपडेट करने में लगा दिया तो उसके ममी प पापा ने एक डिजन लिया और उन्होंने अपने बेटे को एक स्कूटर रिपैरिंग शॉप में भेज दिया काम करने के लिए और उन्होंने यह डिजन लिया कि जब तक वो उनके सब्लों रुपे चुकाता नहीं है वो लड़का घर नहीं आने वाला है तो सोच लिए दो बचाओ और थोड़ा समझदार बनो और यह एक न्यूस थी जो मैंने आपको दे दी तो इसलिए जो भी गेम खेलो उसके एडिक्ट मत रहो आप जो काम उसको करते रहो और गेम आप थोड़ा इंट्रेस्ट मतब टाइम पास करने के लिए खेल सकते हो थो थोड़ा मूड फ और साथ में साइड में साइड मांट फिंगर्पर स्कैनर मिलता है बाकि इसके डिटेल्स नहीं आई है कि किस नेम से यह स्मार्फोन आने वाला है और क्या स्पेसिवेशन होगी बाकि इसके डिटेल्स में आपको बहुत ही जल्दी दिए दूँगा आगे पको की तरफ पर ने टीज करते हुए कंफर्म कर दिया कि पोको एंटू प्रो स्मार्फोन में आपको क्वाल्कॉम का प्रोशेट देखने को मिलेगा जो कि मैं आपको डिस्प्ले में शोग कर रहा हूं अब ध्यान से देख सकता हूँ क्वाल्कॉम का लोगो बना हुआ तो जिससे कंफर्म ह और गीकमेंच की माने तो पूपो में आपको सनेवेटरगन गांटीजी प्रोशेट देखने को मिल सकता है और सनेवेटरगन इस्मार्टफोन सीरीज ग्लोबली लॉञ्च होने वाला है जुलाय की थर्ड वीक में और इसी ताथ जो गलोबल लाउंच किया जाएगा उसमें आपको Vivo X50 series के अंदर में Vivo X50 और X50 Pro smartphone देखने को मिलेंगे Vivo X50 Pro Plus smartphone देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि Vivo X50 Pro Plus smartphone only China के लिए launch किया गया था तो global जब launch होगा Vivo X50 series के अंदर में आपको Vivo X50 और X50 Pro smartphone देखने को मिलेगा और इंडिया में Vivo X50 series 20 July के पहले ही आपको देखने को मिल सकता है और इंडिया में भी Vivo X50 series launch होगा तो उसमें भी आपको Vivo X50 और X50 Pro smartphone देखने को मिलेगा Vivo X50 Pro Plus smartphone देखने को नहीं मिलेगा पाकि ये official confirmation है नहीं कि 20 July के पहले ही से launch किया जाएगा ये बस एक लीक्स है तो आप तो आप थोड़ा समझ के मता मान के रखो कि Vivo X50 series smartphone 20 July के पहले ही आपको इंडिया में देखने को मिलने वाला है तो दोस्तों पसंदा है तो लाइक ज़रू करना दोस्तों सब्सक्राइब करें नोटिफिकेशन सब्सक्राइब को मिल जाए कि यह भी मैं आपको पहले बोलता था और आइधिंग मुझे लगता कि बाद में भी बोलता रहूंगा मुझे याद हो चुका है दोस्तों तो मैं आपसे ही कहूंगा कि वीडियो पसंदा है तो लाइक ज़रू करना साथी में चैनल को सब्सक्राब कर लेना तो मिलते हैं आपको नेक्ट वीडियो में कल सुभा वाली वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत इस्टे हो मेरे श्रे सेवरी और अपना ख्याल रखिए